Hello friends, a very good morning to everyone. स्वागत है आप सभी लोग का Adda247 के हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है सिद्धार्थ, तो मैं स्वागत करता हूं आप सभी लोग का Adda247 के हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जहां पे आज एक नए सफर की शुरुआत होने वाली है, एक नए सफर का आगाज होगा उन सभी देश के युवाओं के साथ में जिनका सपना है कि वो अपना banking exam क्रैक करें। जी हाँ दोस्तों, जिनका सपना है कि वो अपने पेरेंट्स का सपना पूरा करें किसी भी बैंक में सिलेक्शन लेके। दोस्तों उन सपने उन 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 सभी पेरेंट्स के सपने को साकार करने के लिए दोस्तों हम लोगों ने अपने आज एक नया सफर शुरू किया जिसका नाम है शून्य से शिखर तक। जैसा नाम दोस्तों वैसा काम। अब आप सभी लोगों को यहाँ पे हम लोग ले जाने वाले हैं शून्य से शिखर तक। जो भी आपके bank exam आगे लगे हुए हैं, 2021, 2022 की बात करें अगर यहाँ पे जो भी आपके bank exam लगे हुए हैं, उन सभी bank exam में आप सभी लोगों को बिल्कुल बेसिक से, उन सभी bank exam में आप सभी लोगों को सिलेक्शन दिलवाने के लिए बिल्कुल बेसिक से कोर्स दोस्तों शुरू हो चुका है यूट्यूब पे, जो कि रहने वाला है free. So very very good morning, good morning, good morning everyone. स्वागत है आप सभी लोग का, है ना, एक बहुत शानदार सेशन में जो रहने वाला है आप सभी लोग के लिए बिल्कुल शून्य से शिखर तक। मतलब आप सभी लोग की डिमांड थी कि सर मतलब एक ऐसा बैच चाहिए यूट्यूब पे जो कि फ्री हो और हम तमाम देश के युवाओं जो हमारे पेड कोर्स को अफोर्ड नहीं कर पाते या किसी भी रीजन से आप, उनका बेसिक कंसेप्ट क्लियर नहीं है, तो कहीं ना कहीं उनके बेसिक कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए दोस्त सर एक ऐसा बैच लाइए जहां से वो अपने बेसिक कंसेप्ट को क्लियर करते हुए अपनी स्पीड, अपनी एक्यूरेसी पे काम करते हुए अपने स्कोर, अपने टेस्ट में अच्छा स्कोर कर सकें। दोस्तों ये वही है, आपकी तलाश दोस्तों खत्म हो चुकी है बिकॉज शून्य से शिखर तक का सफर दोस्तों शुरू हो चुका है। तो शुरुआत करेंगे आज के मोटिवेशन से। आज का मोटिवेशन कोड आप सभी लोग के लिए कि जिंदगी में या तो कुछ शुरू मत करो, बात को समझिएगा, जिंदगी में या तो कुछ शुरू मत करो और अगर शुरू किया है तो उसे हर हाल में जल्द ही से जल्द पूरा करो मेरे भाई। तो अगर आप सभी लोगों ने सोच लिया है ना मुझे bank exam में सिलेक्शन लेना है, मुझे banking exam क्रैक करना है, तो आपने सोच लिया है ये और आपने शुरू कर दिया, तो शुरू कर दिया तो जल्द से जल्द इसको खत्म करते हैं इस शून्य से शिखर के सेशन के जरिए, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को बहुत बेसिक चीजें मिलने वाली है। ऐसे बच्चे जो कहीं ना कहीं अपने बेसिक को लेके बहुत कमजोर थे कि सर मुझे बेसिक नहीं आता, आखिर आपने ये 20% को 1/5 कैसे लिखा, आखिर ये आप फास्ट फास्ट एडिशन कैसे कर रहे हैं। अगर 96 का स्क्वायर की बात करें तो सर 920 9216 कैसे आ गया, 102 का स्क्वायर की बात करें तो 10404 सर आपने कैसे तुरंत लिख दिया। ये सब यहाँ पर डिस्कशन होगा, बहुत डिटेल में डिस्कशन होगा। बट थोड़ी सी एक गुजारिश रहेगी आप सभी लोगों से कि प्लीज जहां जहां भी आप पर्टिकुलर सेशन के लिंक को शेयर कर सकते हैं, प्लीज आप सभी लोगों से गुजारिश रहेगी कि शेयर करना स्टार्ट करें। मैक्सिमम व्हाट्सएप हो, टेलीग्राम हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, जहां कहीं भी आप लोग की रीच है, प्लीज आप सभी लोगों से गुजारिश रहेगी कि इस पर्टिकुलर सेशन की रीच को मैक्सिमाइज किया जाए, क्योंकि हर एक देश के युवाओं तक इस सेशन की लिंक पहुंचनी चाहिए जिसको अपना बेसिक स्ट्रॉन्ग करना है। बिकॉज ये सेशन रहने वाला है फ्री ऑफ कॉस्ट। उन सभी लोगों को देखते हुए जो है ये सेशन को मैंने प्लान किया था कि अब हर लोग, जितने भी लोग यहाँ पे हैं, जितने मतलब सब लोग जो हैं अपनी प्रिपरेशन को बिल्कुल शून्य से शिखर तक ले जाएं। तो दोस्तों इसी मोटिवेशन के साथ में शुरू करेंगे आज के सेशन को। जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी क्लास का वीडियो, इवन सबकी क्लास का वीडियो जो है ऑन टाइम मिल सके। तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, है ना। तो भाई सांसें थाम लो, है ना, मतलब सांसों में जो है ना एक अलग तरीके से जोश आपके मन में आना चाहिए। मतलब आपकी जब सांसें मुंह से निकल रही तो लगना चाहिए कि हाँ आप सब लोग बिल्कुल तैयार हैं परफॉर्म करने के लिए। तो जरा कमेंट बॉक्स में एक बार जोश के साथ में, है ना, कमेंट बॉक्स में एक बार जोश के साथ में लगाया लग, पता लगाना चाहिए कि हाँ आप सब लोग बिल्कुल तैयार हैं। तो एक बार जरा इमोजी की बरसात शुरू की जाए कमेंट बॉक्स में, और फिर हम शुरू करेंगे अपने ताबड़तोड़ सेशन, जिसमें मैं आप लोग को बताने वाला हूँ आज बहुत कुछ। आप स्टडी प्लान देख के ही समझ जाएंगे कि इस बैच की जो बुनियाद है वो काफी ठोस है। मतलब अब इसके बाद आपके सारे एग्जाम्स कवर होंगे। कौन कौन से एग्जाम्स कवर होंगे ये तमाम चीजों का मैं डिस्कशन करने वाला हूं। आप लोगों को बता दूं चौदह एग्जाम मैं कवर करने वाला हूं इस सेशन से। fourteen exam, fourteen exam I am going to cover from this section, मतलब फ्रॉम दिस सेशन। तो मतलब मजा आने वाला है। तो बस एक छोटी सी गुजारिश रहेगी आप सभी लोगों से कि प्लीज यार एक बार एक बार एक बार जरा है ना शेयर किया जाए। यहाँ पे मैं कमेंट देख सकता हूँ, बहुत सारे लोग यहाँ पे कमेंट, बिल्कुल जोश आपके अंदर बिल्कुल भरा हुआ है और यही जोश के साथ में परफॉर्म करेंगे हम लोग हर दिन, क्योंकि कोई भी दिन खराब नहीं जाने देंगे। और एक दिन, एक एक दिन की मेहनत हमारी जो है ना, मेहनत, एक एक दिन की मेहनत हमारे आगे आने वाले सफलता की दास्तां लिखेगी। तो भाई जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े हैं प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास मेरी क्लास का वीडियो, इवन जो दस बजे संतोष की क्लास होगी, ग्यारह बजे हमारी शुभम की क्लास होगी और बाकी जो भी क्लासेस होंगी उन सबका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए दोस्तों तो शुरू करते हैं। आज हम लोग का डे वन है, है ना, मतलब माता रानी का नाम लेकर शुरुआत करेंगे, बिकॉज आज बहुत मेहनत करने वाले हम लोग, क्योंकि यहीं से आपको पता चलेगा, आपके अंदर ये बात आएगी कि हम लोग कहाँ से कहाँ तक आपको ले जाने वाले हैं, किस तरह से मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। हर एक चीज़ मैं यहाँ पे बताऊंगा, बट छोटी सी गुजारिश रहेगी कि एक बार आप लोग जो है ज़रूर शेयर करें एक बार सेशन को, ठीक है ना। चलिए दोस्तों अगर बात करें यहाँ पे आज हम लोग का बैंक फाउंडेशन का डे वन है, है ना। डे वन की बात करें, बफरिंग है क्या? Is there any buffering? हल्का फुल्का देखो थोड़ा सा कभी कभी हो जाता है, बाकी everything is okay right now, सब कुछ मुझे लगता है कि ठीक होगा, है ना। अभी सब कुछ बिल्कुल ठीक है, यस और नो कमेंट बॉक्स में बताना एक बार फिर से जरा एक बार रिफ्रेश कर लेना आप लोग, अगर ऐसा कुछ होता है ना तो एक बार आप रिफ्रेश कर लिया करो, बाकी everything is okay right now, no issue, कोई भी दिक्कत नहीं है। एक बार रिफ्रेश कर लेना, बाकी सब ठीक है, है ना, बिल्कुल सब कुछ ठीक है, everything is okay, everything is okay, everything is okay. एक बार रिफ्रेश कर लीजिएगा आप लोग, बाकी सब कुछ बिल्कुल ठीक है, चिपक के चल रहा है, है ना। चलिए everything is okay, everything is fine. तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आज हम लोग का डे वन है, शुरुआत करेंगे माता रानी का नाम लेके, है ना।
एवरीथिंग इज ओके, है ना। बस एक बार आप शेयर वे करते रहो, बाकी सब कुछ ओके रहेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आप लोग का एक डाउट खत्म करता हूं कि मैं कौन-कौन से एग्जाम्स कवर करने वाला हूं, क्योंकि भाई आप सभी लोग के मन में ये रहेगा, यहाँ पे रहा होगा कि सर जो ये बैंकिंग आप फाउंडेशन कोर्स लेके आए हैं ये मेरे कौन-कौन से एग्जाम कवर करेगा और किस लेवल तक मैं यहाँ पे कवर कराने वाला हूँ। तो मैं आपको बता दूं कि इस सेशन के जरिए मैं चौदह बैंक के मेजर एग्जाम कवर करने वाला हूँ, जिसमें आपका I B P S R R B clerk, I B P S R R B P O, SBI clerk, SBI PO, SBI SO, IBPS clerk, IBPS PO, IBPS SO, RBI assistant, RBI grade B हो गया, एंड ऑल रीजनल कोऑपरेटिव। अगर आपको पंजाब, अगर रीजनल कोऑपरेटिव बैंक की बात करें अगर, है ना, तो वो भी सारे कवर होंगे आप लोग के। इवन सेबी ग्रेड ए भी कवर होगा, एलआईसी, है ना, इंश्योरेंस सेक्टर के भी एग्जाम मैं यहाँ पे कवर करने वाला हूँ, एंड इवन जीआईसी भी कवर करने वाला हूँ। तो लाइक ठोको मेरे भाई, बिकॉज चौदह एग्जाम हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं, और केवल प्रीलिम्स ही नहीं, हम लोग मेंस तक का सफर पूरा करेंगे, बिकॉज मैं मेंस की एडिशनल क्लासेस आप लोग के लिए ले रहा हूँ अभी। अगर आप देखें शाम को चार बजे आपकी जो है मेंस की एडिशनल क्लासेस चल रही हैं, तो ये pre plus mains combined combo batch है आप लोग का है, जिसमें चौदह मेजर क्लासेस, चौदह मेजर एग्जाम्स में कवर करने वाला हूँ। अगर आप ध्यान से देखें, IBPS RRB clerk, IBPS RRB PO, SBI clerk, SBI PO, SBI SO, IBPS clerk, IBPS PO, IBPS SO, RBI assistant, RBI grade B and all regional cooperative bank, SEBI grade A, LIC and GIC. तो ये सारे के सारे दोस्तों जो हैं आपके एग्जाम्स में कवर करने वाला हूं इस पर्टिकुलर सेशन में, है ना। ये सारे के सारे आपके एग्जाम्स कवर होने वाले हैं इस सेशन में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों कि क्लास का ड्यूरेशन क्या रहेगा, सर आप कितने दिन तक पढ़ाओगे? तो मैं आपको बता दूं, मैंने यहाँ पे 65 डेज का फ्री स्टडी प्लान बनाया है। 65 डेज का फ्री एक स्टडी प्लान बनाया है, जिसको मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा आपके साथ, और तभी हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। 65 डेज, आप समझ रहे हैं, 65 डेज मतलब मोटा मोटा अगर देखा जाए दो महीने, दो महीने नहीं ढाई महीने मानिए, बिकॉज आगे भी कारवां शुरू होगा, आगे भी कारवां चलेगा, तो मोटे मोटे ढाई महीने कंटिन्यूसली मैं आपको पढ़ाने वाले हैं। मतलब ये बैच जो है आप लोग का आज सितंबर कितनी है, तेरह, तो मान के चलिए सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, नवंबर बीस नवंबर तक जाके खत्म होगा पूरा बैच, और कंप्लीट बैच रहेगा, चिंता मत कीजिए इसके लिए, आपसे मेरा वादा है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये स्टडी प्लान अगर आप ध्यान से देखें तो मैंने पूरा पूरा 65 डेज का स्टडी प्लान अभी आपके सामने रखा है। आगे हम लोग आगे भी बढ़ाएंगे अपना स्टडी प्लान, आगे डिपेंड करेगा एग्जाम को देखते हुए हमें क्या चेंजेस करने, हमें क्या बदलाव करने, वो सब हम यहाँ पे करेंगे। अगर आप स्टडी प्लान को बहुत गौर से देखें तो यहाँ पे आज हम लोग का डे वन है, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ इंट्रोडक्शन हम लोग का हो गया, मल्टीप्लिकेशन ट्रिक हो गई, और कुछ बेसिक क्वेश्चंस भी हम लोग करेंगे यहाँ पे, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, डिवीजन, ये सब करेंगे। फिर अगर मैं देखूं यहाँ पे तो दो दिन हम लोग यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन के दो पार्ट पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग यहाँ पे हर टाइप के सिंप्लीफिकेशन का डिस्कशन करेंगे। मतलब कम से कम 50 से 60 क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन रहेंगे, जिसमें हर एक टाइप का डिस्कशन रहेगा, टाइप वाइज हम लोग डिस्कशन करेंगे। सिमिलरली आपका अप्रोक्सीमेशन हो गया, 50 से 60 क्वेश्चन आपके अप्रोक्सीमेशन के मैं डिस्कशन करूंगा। इसके बाद मैं आप लोगों को कम से कम 200 क्वेश्चन दूंगा होमवर्क के लिए, ताकि आपके मन में कोई डाउट ना रहे सिंप्लीफिकेशन को लेकर, और यहां से आप पांच मार्क्स पूरे कर सकें।
सबसे खास बात दोस्तों यहाँ पे ये है, आप देखेंगे यहाँ पे कि मैंने हर वीकेंड पे एक ऐसी क्विज रखी जो कि प्रीवियस ईयर बेस्ड होगी, मतलब प्रीवियसली जो कि आपके एग्जाम का पार्ट बने क्वेश्चन उनका मैं डिस्कशन करूंगा। तो यहाँ पे हर छठे दिन, मतलब हर वीकेंड पे, हर सैटरडे को यहाँ पे आप लोगों को मिलने वाली quiz based on previous year, एक क्विज मिलेगी आपको जो कि रहेगी प्रीवियस ईयर पे। फिर मैंने रेशियो में यहाँ पे तीन टॉपिक डिवाइड किए हैं, आपका बेसिक हो गया, मॉडरेट हो गया और आस्क्ड इन प्रीवियस ईयर। फिर एजेस हो गया, पार्टनरशिप हो गया, फिर एक और क्विज रखी मैंने जो कि रेशियो, एज और पार्टनरशिप पे रहेगी, है ना। यहाँ पे आपकी एक क्विज रहेगी जो कि रेशियो, एज और पार्टनरशिप पे रहेगी। फिर आपका एवरेज हो गया, मिक्सचर एलिगेशन आप लोग का हो गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे। फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन वन एंड टू। आगे बढ़े अगर तो यहाँ पे फिर परसेंटेज पार्ट वन से शुरुआत करेंगे हम लोग, फिर परसेंटेज मॉडरेट लेवल, फिर percentage asked in previous year, profit loss के यहाँ पे दो चैप्टर लिए हैं, डिस्काउंट हो गया, फिर आपका सीरीज हो गया, बेसिक लेवल आपको पैटर्न सिखाने के लिए, फिर series missing part one part two, again यहाँ पे 50 से 60 सीरीज में डिस्कशन करूंगा जो कि इंपॉर्टेंट है और जो कि हर बार एग्जाम का पार्ट बनते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस दोस्तों क्विज भी यहाँ पे मैंने रखी है जो कि सीरीज पे रहेगी, सिमिलरली मिसिंग और रॉन्ग नंबर भी रखी गई है। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं कि इकतीस दिन से लगातार आपकी अर्थमेटिक की चलेगी। आप अगर देखें यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट हो गया, सीआई हो गया, सिंपल इंटरेस्ट के मैंने दो दिन दिए हैं, सीआई के मैंने यहाँ पे तीन दिन दिए हैं। फिर आपका जो है क्विज हो गया एसआई सीआई पे बेस्ड, मतलब यहाँ पे आपको क्विज भी देखने को मिलेगी। अपार्ट फ्रॉम दिस आप लोग को यहाँ पे टाइम एंड वर्क के आपको तीन सेक्शन देखने को मिलेंगे। फिर मैंने पाइप एंड सिस्टम भी दो पार्ट लिए हैं। इसके अलावा फिर से अगेन आपको क्विज मिलेगी एक। फिर अगर मैं बात करूं स्पीड डिस्टेंस टाइम के, यहाँ पे दो टॉपिक आपको मिलेंगे, ट्रेन आपको दो मिलेंगी, बोट आपको दो टॉपिक मिलेंगे, फिर परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन आपको दो मिलेगा, प्रोबेबिलिटी आपको दो टॉपिक मिलेंगे, मेंसुरेशन के आपके दो टॉपिक मिलेंगे, है ना। आगे बढ़े डीआई में आपको आठ दिन लगातार डीआई पढ़ाऊंगा, जिसमें कम से कम सौ डीआई आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं। उसके बाद मैं यहाँ पे मॉक डिस्कस करूंगा आपके साथ में। दोस्तों ये रहने वाला है पूरा का पूरा स्टडी प्लान। तो कैसा लगा आप लोगों को 65 डेज का स्टडी प्लान देख के? मतलब आपके जहन में कुछ हिट किया कि हाँ यार यही जरूरत थी मुझे, क्या ऐसा लग रहा है? क्या मैं, मतलब आपके जहन में आ रहा है क्या आप इसी के लिए वेट कर रहे थे? हाँ यार मैं तो इसी के लिए वेट कर रहा था, क्योंकि यही जो स्टडी प्लान है शायद मेरे बेसिक कंसेप्ट पे काम करते हुए मेरे हर एक डाउट को क्लियर करेगा। तो अगर आपके जहन में ये आया है तो प्लीज बताइए कमेंट बॉक्स में कि हाँ गुरुजी आज तो बिल्कुल मजा आ गया, और एक बार लाइक जरूर ठोक दीजिएगा, है ना, है ना। तो ये पूरा स्टडी प्लान है मेरा, 65 डेज का स्टडी प्लान है। और अपार्ट फ्रॉम दिस अगर मैं बात करूं मेंस की, भाई ऑब्वियसली बात है bank exam केवल प्रीलिम्स से निकलता नहीं है। अगर मैं मेंस की बात करूं, अगर मैं मेंस की बात करूं तो मेंस आपका जो है शाम को चार बजे मैं पढ़ा रहा हूं, तो मेंस आप शाम को चार बजे मेरे साथ में पढ़ सकते हैं। शाम को चार बजे रेगुलर थर्टी डेज क्रैश कोर्स चल रहा है मेंस का, तो मेंस आप वहां पढ़िए, प्रीलिम्स मेरे साथ सुबह पढ़िए, है ना। तो ये मेरा पूरा एक ओवरऑल जो है ये स्टडी प्लान है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोगों को ये स्टडी प्लान बहुत बेहतर लगा होगा, बहुत शानदार लगा होगा, और इस स्टडी प्लान से आपके अंदर कहीं ना कहीं एक जोश आ गया होगा कि हाँ मैं बिगिनर हूं बट स्टिल मैं बैंक की प्रिपरेशन कर सकता हूं। आपके स्टडी प्लान में ये आ गया होगा कि मैं बिगिनर हूं, ठीक है, मैं बिगिनर हूं।
बट हाँ मैं कर सकता हूं। तो प्लीज फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताना यस और नो, आपके मन में बात आई। और बाकी दोस्तों एक बार गुजारिश करूंगा आप सभी लोगों से कि एक बार प्लीज फटाफट से सेशन को शेयर करा जाए मैक्सिमम, जहां कहीं भी आप लोग की रीच है, व्हाट्सएप हो, टेलीग्राम हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, बस छोटी सी गुजारिश रहेगी। मैं भी एक बार शेयर कर रहा हूँ और आप लोग भी जो है एक बार इसको शेयर करें मैक्सिमम, है ना। एक बार जरा थोड़ा जोश दिखाया जाए यार, है ना, क्योंकि कम से कम एटलीस्ट वन थाउजेंड पार का आंकड़ा तो होना चाहिए, है ना, एटलीस्ट वन थाउजेंड पार का आंकड़ा तो होना चाहिए। और मतलब इतना तो मतलब मैं एक्सपेक्ट कर ही रहा हूँ तुम लोगों से एटलीस्ट अभी वन थाउजेंड प्लस तो करें, और करेंगे भी आप लोग, है ना। तो ये हमारा ओवरऑल स्टडी प्लान है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये स्टडी प्लान पसंद आया होगा। तो प्लीज एक बार do like, like जरूर कीजिएगा आप सब लोग इसको, आप लोगों से गुजारिश रहेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मूव ऑन करते हैं अपने सेशन की तरफ। तो बेसिकली कुछ मैं बताऊंगा, उसके बाद कुछ क्वेश्चन का भी डिस्कशन करना है आप लोगों के साथ में, है ना। कुछ क्वेश्चन डिस्कशन मैं करूंगा, जैसे कि simple how to do addition fast, how to do multiplication fast, how to do subtraction fast, मतलब हर एक चीज यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, हर एक चीज डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं कुछ की पॉइंट्स की बात करूंगा, जैसे कि आप सब लोग एक बैंकिंग एस्पिरेंट हैं और अब बैंकिंग की दुनिया में अपना अभी आपने नया नया कदम रखा, तो कुछ चीजें आपको पता होना चाहिए, कुछ चीजें आपको पता होना चाहिए, क्योंकि बैंक का जो प्रीलिम्स एग्जाम है वो केवल और केवल स्पीड और एक्यूरेसी का खेल है। बात को समझ रहे हैं, स्पीड और एक्यूरेसी का खेल है बैंक का प्रीलिम्स एग्जामिनेशन। और कैसे स्पीड और एक्यूरेसी बनाएंगे मैं बताऊंगा ना, मैं बताऊंगा, आपका भाई बताएगा, भाई आपका भाई बताएगा। और मैं एक बात और बोलूंगा कि भाई simplification, approximation, quadratic, number series, arithmetic, DI, सबके कंसेप्ट क्लियर होंगे आपके इस पर्टिकुलर बैचेस से, सबके कंसेप्ट क्लियर होंगे आपके इस बैच से। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कुछ की पॉइंट्स है। सबसे पहले तो आपके मन में आता है कि भाई सर बैंक की एग्जाम को क्रैक करें कैसे। आपको जनरली पता है कि भाई प्री होता है और मेंस होता है और पीओ में डिस्क्रिप्टिव और इंटरव्यू वगैरह भी होता है। अगर मैं बात करूं अभी प्रीलिम्स की बात करूं तो प्रीलिम्स जो होता है ना वो पूरा पूरा खेल होता है आपकी स्पीड का एंड एक्यूरेसी का। स्पीड और एक्यूरेसी का पूरा पूरा खेल होता है। जितनी स्पीड के साथ में आप एक्यूरेसी के साथ में मैक्सिमम अटेम्प्ट करेंगे वही आपको सिलेक्शन दिलवाएगा। और मेंस की बात करें जहां पे आपकी चेक होती है नॉलेज, मतलब मेंस जो है ना वो नॉलेज चेकिंग एग्जाम होता है, मतलब कंसेप्ट और नॉलेज की बात हम लोग यहाँ पे करते हैं, कंसेप्ट प्लस नॉलेज के साथ में मेंस में यहाँ पे खेला जाता है। बट हम लोग यहाँ पे इस तरह से डील करेंगे कि हमारा प्रीलिम्स में ही, मतलब इस तरह से मैं आपको पढ़ाने वाला हूं ताकि आपके हर एक कंसेप्ट पे, मतलब हर एक कंसेप्ट ना बिल्कुल ठोस हो जाए, कंक्रीट की जगह ठोस हो जाए और आपके मन में अर्थमेटिक का डर निकल जाए बाहर। मतलब ये कहूंगा कि जो आपके जहन में अर्थमेटिक की इमारतें, because generally बहुत से बच्चे यहाँ पे होंगे जिनको अर्थमेटिक से डर लगता है कि सर मुझसे सब बनता है, मुझसे सिंप्लीफिकेशन बनता है, मुझसे अप्रोक्सीमेशन बन जाता है, मुझसे क्वाड्रेटिक बनता है, बट सर अर्थमेटिक आता है तो मेरी रूह कांप जाती है, मेरे अंदर अर्थमेटिक की जो इमारतें हैं वो डगमगाने लगती हैं। तो मैं इतना ही बोलूंगा मेरे भाई कि इस सेशन के जरिए आप सभी लोगों के अंदर जो अर्थमेटिक की इमारतें डगमगा रही हैं उनको कंक्रीट बनाने का यहाँ पे हम लोग प्रयत्न करेंगे, उन, उन, उन इमारतों को बिल्कुल ठोस बनाएंगे ताकि आपके सामने कैसा भी अर्थमेटिक आए वो सारे के सारे अर्थमेटिक आप बना सकें।
पीडीएफ मिलेगी, हाँ बिल्कुल मिलेगी पीडीएफ तो भाई मिलेगी मिलेगी आपको मेरे घर के छत के ऊपर पीडीएफ मिलेगी। अरे ऐसा नहीं है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ मिल जाएगी, डोंट वरी। तो स्पीड और एक्यूरेसी से खेल रहने वाला है, तो मेरा मेन फोकस ये रहेगा आपके लिए इस सेशन में कि आपकी स्पीड पे बनाया जाए, आपकी स्पीड पे काम किया जाए, आपको मैक्सिमम प्रैक्टिस कराया जाए, बिकॉज जितनी प्रैक्टिस आप करेंगे उतना ही शानदार आप निखर के बाहर आएंगे, जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी शानदार आप निखर के बाहर आएंगे। तो स्पीड पे काम करेंगे और आपकी एक्यूरेसी पे काम करते हुए आपको बेहतर परफॉर्म करवाएंगे, आपकी स्पीड और आपकी एक्यूरेसी पे काम करते हुए आपको बेहतर परफॉर्म करेंगे। कुछ चीजें जो आपकी तरफ से मुझे चाहिए होंगी, कुछ चीजें जो मुझे आपकी तरफ से चाहिए होंगी, वो पहली चीज ये कि एटलीस्ट आप अगर maths की बात कर रहे हैं, maths की बात करें तो कम से कम एटलीस्ट, मतलब मैं बहुत गिरी सी गिरी हालत में बोल रहा हूं कि एटलीस्ट आप लोग कम से कम 20 तक का टेबल या 30 तक का टेबल तो याद कर ही लो। एटलीस्ट कम से कम 30 तक की आपको पहाड़े पता होना चाहिए, जैसे कि आप कैलकुलेशन बहुत फास्ट कर सकें। एटलीस्ट बहुत ज्यादा नहीं बोलूंगा कि कम से कम 30 तक की पहाड़े आपको पता होना चाहिए। क्यों? क्योंकि मल्टीप्लिकेशन ही एक ऐसी चीज है जो आपको रोकती है, आपका टाइम लगता है। मानते हैं हाँ या ना, मुझे बताना। मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन ये दो ऐसी चीजें हैं जो आपको टाइम लेती हैं जब आप कैलकुलेशन कर रहे होते हैं या जब आप सिंप्लीफिकेशन कर रहे होते हैं या अर्थमेटिक कर रहे होते हैं तो आपको टाइम खाती है मल्टीप्लिकेशन, आप फंस जाते हैं कि सर मैं मल्टीप्लाई कैसे करूं। एग्री करते हो हाँ या ना? भाई मैंने बोला अगर फॉर एग्जांपल कि 63 को मल्टीप्लाई करना है किससे, 21 से। अगर मैंने बोल दिया फॉर एग्जांपल कि 63 को मल्टीप्लाई करना है 21 से, तो यहां पे आप फंस जाते हैं कि मैं अप्रोच क्या लगाऊं। यहां पे आप फंस जाते हैं कि आप अप्रोच लगाएं, तो भाई आपको पता होना चाहिए यहाँ पे बहुत तरीके हो सकते हैं, बट जिसमें आप माहिर है आप वो करें। अगर आप नॉर्मल मल्टीप्लाई कर सकते हैं आप नॉर्मल मल्टीप्लाई करें। आप अगर इसको ध्यान से देखें तो आप इसको ब्रेक कर सकते हैं, 21 इंटू थ्री आप ब्रेक कर सकते हैं, तो 21 का स्क्वायर 441, 441 को 3 से मल्टीप्लाई करें, 3 1 या 3 3 4 या 12, 12 और एक 13, तो यहाँ पे आ जाएगा 1323। ये होना चाहिए आपके जहन में, मतलब तुरंत आना चाहिए। अगर मैं मल्टीप्लिकेशन लिखूं कोई भी तो किस तरह से इसको हिट करना है, दैट इज अवर टास्क, कि जितनी जल्दी हम हिट कर सकें क्वेश्चन को ना, उतनी जल्दी हमें हिट करना पड़ेगा और हम बेहतर तरीके से बना सकें। समझ रहे बात को? मैंने बोला आप लोगों से मल्टीप्लाई करना है, फॉर एग्जांपल 18 को मल्टीप्लाई करना है, जैसे 36 से मल्टीप्लाई करना है, ये आ गया। तो यहां पे आपके जहन में होना चाहिए 18 को 36 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो 36 का मतलब आप लोग का हो जाएगा 18 मल्टीप्लाई बाय 2 हो जाएगा, तो 18 का स्क्वायर यहाँ पे कितना हो जाएगा आप लोग का 324, 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा 648। बात खत्म। तरीका समझिए आप बस, है ना, कैसे मैं कर रहा हूं ये समझना है कि भाई मैंने 18 को 36 से मल्टीप्लाई किया तो 36 का मतलब हो जाएगा कितना, 18 गुणे 2, है ना, 18 का स्क्वायर 324 इंटू 2 मतलब हो जाएगा 648। ये तरीका है, ठीक है, समझ में आ गया। बहुत सी चीजें हैं, जैसे कि मैंने बोला आपको मल्टीप्लाई करना है 21 को 13 से मल्टीप्लाई करना है। अब आप यहां पे ब्रेक नहीं कर सकते, आप यहां पे ब्रेक नहीं कर सकते, तो आपको 13 का टेबल पता होना चाहिए मेरे भाई। 13 वन हो जाएगा, 13 लिखा, 3 कैरी किया 8, 13 टू 26 प्लस 1 हो जाएगा 27। तो आप यूं कहिए ना इसको, ये करके दिखाओ, ऐसे करो। 13 का टेबल याद है, उड़ा दिया। मैंने बोला आपको मल्टीप्लाई करना है 42 को 14 से, 14 का टेबल याद होना चाहिए आप लोग को। 14 को मैंने 2 से मल्टीप्लाई किया, कितना है 28, तो 2 कैरी गया 8 लिखा। 14 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे 56 और 2 58, तो आंसर कितना आया 588। ये करके दिखाओ, ऐसे करके दिखाओ, और यही करना है हमें ताकि हमारा कैलकुलेशन जो है ना बिल्कुल धाएं धाएं हो चुके हैं, क्योंकि हमें मेन फोकस रहेगा कि हम अपना कैलकुलेशन कितने शार्पली कर पा रहे हैं, ये एक डिसाइडिंग फैक्टर रहेगा हमारे लिए, है ना। मैंने बोला आप लोगों से कि मल्टीप्लाई करना है 18 को 63 से मल्टीप्लाई करना है। अब आप ये देखिए, अपने आप में बड़ा सवाल है, है ना, अपने आप में बड़ा मल्टीप्लिकेशन है, बट मैं कैसे फुर्ती से करूं ये मैटर करता है। तो मैं 18 को 3 से मल्टीप्लाई करूं, 18 को 3 से मल्टीप्लाई करूं 54, तो 5 लिखा, कैरी 4 लिखा यहाँ पे। फिर 18 6 होता है 108, उसमें 5 जोड़ूंगा तो 108 और 5 कितना 113, तो यहां हो जाएगा 1134। बात खत्म, बताइए यस और नो। तरीका समझ रहे हैं मैंने कैसे मल्टीप्लाई किया। अगर आप इस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे तो शायद मुझे लगता है कि आप बेहतर परफॉर्म करेंगे अपने एग्जाम में। आपको 18 का टेबल पता है, आपने कर लिया, उड़ा दिया, बात खत्म, जय हिंद जय भारत, है ना। मैंने आप लोगों से बोला, मैंने आप लोगों से बोला कि बेटा 23 को मल्टीप्लाई करना है किससे, 23 को मल्टीप्लाई करना है किससे, फॉर एग्जांपल आपको मल्टीप्लाई करना है 19 से। अब देखो तुरंत कर दो, तरीके बहुत सारे हैं, ठीक है, you will have so many तरीका टू डू, बट जिसमें आप फास्ट हैं आप उसको फास्ट बनाइए यार, जिसमें आप फास्ट है ना उसको आप फास्ट बनाइए। अब इसको देखो, तरीके बहुत सारे हैं, मैं इसको दो तरीके से कर सकता हूं मल्टीप्लाई। 23 को मल्टीप्लाई करना है 19 से, तो मैं 19 का डायरेक्टली टेबल पढ़ लूं, 19 थ्री हो जाएगा 57, 5 कैरी गया 7 लिखा, 19 टू हो जाएगा 38 <coughs> और 5 कितना हो जाएगा आप लोग का 43। या तो ये कर ले, या आप एक तरीका और कर सकते हैं। इसका मतलब है 21 प्लस 2 हो गया और 21 माइनस 2 हो गया, तो यहां पे हो जाएगा 41 का स्क्वायर माइनस 4, तो 441 माइनस 4 तो हो जाएगा 437। तो तरीके आपके पास मिलने वाले हैं, आपको हजार तरीके मिलेंगे, but you have to be perfect in the one जिसमें आप परफेक्ट हैं। आप लोगों की मत सुनिए, पहली बात तो आज से सुन लो कि आप लोगों की बातों को सुनोगे एक कान से और दूसरी कान से निकालोगे। मेरे भाई मेरी बात तो सुनना, और लोगों की बात जो आपको डिमोटिवेट कर रहे हैं, क्योंकि असल बंदे वही होते हैं जो हम जिन, जिनके जरिए हम अपनी सफलता की सीढ़ी नहीं चढ़ पा रहे हैं, बिकॉज वो हमें रोक रहे हैं बार बार, वो हम पे एक तरीके से फ्रिक्शन अप्लाई कर रहे हैं कि हम रुक जाएं, हमारी चाल धीमी हो जाए। बट मेरे भाई उन्हें क्या पता हम में वो आग है जो आग बुझने वाली नहीं है, हम में वो आग है जो आग बुझने वाली नहीं है, और उस आग को चिंगारी दी है पेरेंट्स ने। हमारे अंदर वो आग है जो बुझने वाली नहीं है, और उस आग को चिंगारी दी है हमारी माँ ने, हमारे पिता ने, जिसमें बहुत सारी दुआएं हैं, और वो आग तभी बुझेगी जब हम सिलेक्शन लेंगे। तो दुनिया की बातें छोड़ के अपने काम पे फोकस करते हैं आज से, है ना। तो ये कुछ की पॉइंट्स जैसे मैंने आप लोगों से बोला, ठीक है, कि आपको टेबल कम से कम याद हो, एटलीस्ट 30 तक आप टेबल याद कर लो। और बाकी एक कमिटमेंट और आप सभी लोगों से है कि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को आज, मैं आप लोग को आज कम से कम 0 से लेकर तक की 150 तक की स्क्वायर याद कराने वाला हूं। अब तो खुश हो जाओ मेरे लाल, बहुत से बच्चों को शायद स्क्वायर ना हो याद निकालना, स्क्वायर नहीं निकाल पा रहे हो, तो मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर 0 से 150 तक की स्क्वायर निकालना सिखाने वाला हूँ, 0 से 150 तक की स्क्वायर निकालना सिखाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। बट सबसे पहले कुछ वार्म अप कर लेते हैं, कुछ बेसिक कैलकुलेशन कर लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट रहेगा। डिवीजन करना मैं सिखाऊंगा, मल्टीप्लाई करना अभी मैंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए, उसी एग्जाम्पल को फोकस करते हुए हम लोग आगे जब क्वेश्चंस आएंगे उसमें करेंगे। कुछ कैलकुलेशन टिक करते हैं ताकि आपके एडिशन को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग किया जाए, आपके सब्सट्रैक्शन को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग किया जाए। डीआई में आप देखते हैं कि बहुत बड़े बड़े आपको ऐड करने पड़ते हैं because you have to find the average, हर एक चीज करनी पड़ती है, तो वो भी मैं यहाँ पे कराने वाला हूँ आप लोग को, है ना। सब कुछ कराएंगे, बिल्कुल टेंशन मत लो, टाइम बहुत है अपन के पास, है ना। तो शुरू करें, कुछ थोड़ा सा आपको वार्म अप किया जाए, कुछ बड़े बड़े कुछ एडिशन सब्सट्रैक्शन दिए जाएं ताकि आप बेहतर तरीके से बना सकें। बताओ तैयार हो तुम लोग परफॉर्म करने के लिए? कुछ 10-15 क्वेश्चन है उसको डिस्कस करते हैं और उसके बाद हम लोग स्क्वायर सीखेंगे 0 से 100 तक की स्क्वायर, पक्का, ठीक है। और प्रॉमिस करते हैं यार हम लोग गोल को अचीव करेंगे और ये क्लासेस लगातार रहेंगी, आपकी चिंता मत कीजिएगा, है ना। We are not going to go anywhere, बस आप सभी लोग का सपोर्ट, आप सभी लोग का प्यार चाहिए होगा और कुछ नहीं यार। बस आप सभी लोग का सपोर्ट चाहिए होगा, आप सभी लोग का प्यार चाहिए होगा, बाकी हम लोग तो उड़ा देंगे, है ना। तो बस एक बार शेयर वेयर मारा जाए, है ना, एक बार जरा थोड़ा सा हौसला अफजाई के लिए एक बार सेशन को शेयर मारा जाए, कम से कम 1000 प्लस हो जाए, फिर हम शुरुआत करते हैं अपने। कुछ मैंने क्वेश्चंस लिए हैं, बेसिक क्वेश्चन लिए हैं जो कि एडिशन और सब्सट्रैक्शन पर रहेंगे। कैसे फास्ट करें एडिशन, कैसे फास्ट करें सब्सट्रैक्शन, बिकॉज डीआई में आप देखते हैं आपको एवरेज निकालना होता है 5 फिगर्स का, तो एवरेज करने के लिए आपको ऐड करना पड़ता है, तो कैसे फास्ट ऐड करें, कैसे फास्ट सब्सट्रैक्ट करें, ये सब हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। और कल से सिंप्लीफिकेशन के साथ साथ सब कुछ रहेगा, ऐसा नहीं कि हम केवल सिंप्लीफिकेशन पढ़ेंगे, बिकॉज सिंप्लीफिकेशन के साथ साथ अर्थमेटिक भी इक्वल रोल प्ले करती है अब आजकल के एग्जामिनेशन में, तो हर एक चीज पे काम किया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मूव ऑन करते हैं। 10 क्वेश्चन है, कुछ सिंपल सिंपल क्वेश्चन देते हैं, उम्मीद करेंगे आप सब लोग बनाएंगे, परफॉर्म करेंगे। तो ये रहा पहला सवाल जो कि सिंपल एडिशन बेस्ड है, बनाइएगा जरा, उड़ाते हैं, देखते हैं सबसे पहले कमेंट बॉक्स में इसका आंसर कौन करता है। फास्ट टाइमर मैं दूंगा 20 सेकंड का, देखें टाइमर के अंदर कौन बनाएगा, ये इंपॉर्टेंट है कि टाइमर के अंदर कौन बनाएगा। देखो एनआरएस सीईटी भी कवर होगा, चिंता मत करो, सब कुछ कवर होगा। अब बोल दिया है ना। अच्छा तुम लोग बताओ, कभी तुम लोग का साथ छोड़ा है? अभी बहुत से एग्जाम देखे, जब तक कि एग्जाम पूरा नहीं हुआ तब तक एग्जाम साथ छोड़ा नहीं, तो साथ में छोड़ेंगे आपका, चिंता ना करें।
चलिए अगर मैं यहां पे बनाऊं उसको तो मैं क्या करूंगा, कुछ बच्चे शायद ऐसे करते हैं कि भाई लिखते हैं पहले five four two four three two four five five six eight five four seven four eight. ये रॉन्ग अप्रोच है, दिस इज रॉन्ग अप्रोच, ये नहीं करना है आप लोग को, बिकॉज ये एक रॉन्ग अप्रोच है और रॉन्ग अप्रोच के अकॉर्डिंग हम चलेंगे तो हम कुछ कर ही नहीं पाएंगे। हमें एक राइट अप्रोच अडॉप्ट करनी है। कैसे मैं फास्ट करूं, तो यहां पे होता है डिजिट बाय डिजिट एडिशन। क्या होता है? डिजिट बाय डिजिट एडिशन, है ना, मतलब डिजिट को डिजिट जोड़ के एडिशन करें। तो यहां पे अगर हम देखें डिजिट बाय डिजिट एडिशन करते हैं यहाँ पे, तो अगर देखा जाए यहाँ पे हो जाएगा फोर, फोर और फाइव नाइन, नाइन और फाइव फोर्टीन, फोर्टीन और एट कितना ट्वेंटी टू, लास्ट में आया दो। तो मुझे ऑप्शन भी चेक करने होंगे, है ना, मुझे ऑप्शन भी देखने होंगे। अगर देखा जाए लास्ट में तो मुझे कहां दिख रहा है, यहां नहीं दिखा, यहां नहीं दिखा, यहां नहीं दिखा, यहां नहीं दिखा, ऑप्शन आ गया बी, बात खत्म। <clears throat> ऑप्शन भी हेल्प करेंगे और ये अप्रोच आपकी डीआई में भी हेल्प करने वाली है। When you will solve DI, जब आप डीआई सॉल्व करोगे तो ये अप्रोच आपकी डीआई में भी आपको हेल्प करेगी। जब आप डीआई में बहुत बड़े बड़े कैलकुलेशन कर रहे होते हैं, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्सट्रैक्शन आप कर रहे होते हैं, तो आपको ये यूनिट डिजिट बहुत हेल्प करती है। तो एक बात ध्यान रखना हमेशा, आप जब भी कभी बैंकिंग का एग्जाम दे रहे हो और आपका कैलकुलेशन काफी आधा किलो का हो जाए, है ना, मतलब काफी बड़ा हो जाए, कैलकुलेशन काफी आधा किलो का हो जाए, तो जब कभी कैलकुलेशन आधा किलो का हो जाए तो आप ऑप्शन पर जरूर नजर रखें, बिकॉज इस ऐसे सवालों में हमने जनरल देखा है कि आपका क्वेश्चन जो है वो यूनिट डिजिट को लेके सॉल्व करते हैं और हमारा आंसर मैच हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा, जब भी कभी आपके सामने आधा किलो का क्वेश्चन देखने को मिले तो आप हमेशा ऑप्शन पर नजर डालें, आप बहुत आराम से ऑप्शन से भी निपटा सकते हैं सवाल को। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं, आगे देखते हैं। ये रहा, हाँ यहां पे देखो, अब अगर मैं यहां पे देखूं तो फिर से डिफरेंस भी है, but use the unit digit method. तो यहां पे देखो फोर और एट ट्वेल्व, ट्वेल्व और एट ट्वेंटी, ट्वेंटी और five twenty five, minus four, twenty five minus four मतलब लास्ट में आएगा वन। अब अगर मैं वन देखूं तो वन मेरा दो जगह पे है, कैंसिल हुआ ये, ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ। ट्वेंटी वन था, टू गया कैरी आपका, तो फोर और टू हो गया सिक्स, सिक्स और फाइव हो गया इलेवन, इलेवन और सेवन एटीन, एटीन और four twenty two, twenty two minus five seventeen मतलब सेवन आएगा, और सेवेंटी वन दिख रहा है आप लोग को ऑप्शन नंबर सी, बात खत्म। <clears throat> बोलो समझ में आया हाँ या ना? वन सेवन टू सेवन वन, बात खत्म।
One seven two seven one option number C हो गया, बात खत्म। समझ में आया मैंने कैसे किया? मैं एक बार फिर से रिपीट करूंगा। देखो जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े हैं वो प्लीज समझिएगा बात को, अगर नहीं आ रहा है तो आप दोबारा पूछिए हमसे, मैं बताऊंगा। मैंने इकाई संख्या ऐड की है फोर और एट ट्वेल्व, ट्वेल्व और एट ट्वेंटी, ट्वेंटी और five twenty five, twenty five minus four, twenty five minus four twenty one, one लिखा, टू कैरी गया। अब टू को मैं भेजूंगा आगे, टू को मैंने यहां दिया तो दो और चार छह, छह और पांच ग्यारह, ग्यारह और सात अट्ठारह, एटीन, एटीन और four twenty two, twenty two minus five seventeen, seven बचा, सेवेंटी वन देखा कहां दिखा, ऑप्शन नंबर सी में दिखा, वही आंसर आ गया। क्लियर बा? नेक्स्ट बनाइएगा, अभी करेंगे। देखो ना, जैसे यहां पे देखो आप लास्ट देख रहे हैं सब कुछ, हर तरह के मैंने डाउट आपके लिए रखे हैं, आप चिंता ना करें, हर तरह के डाउट मैंने आपको लिए रखे हैं, चिंता ना करो। अब इसको सवाल देखो जरा बनाओ। अब देखो मैंने बता दिया ना, हर ऑप्शन का यहाँ पे जो है देखा जाए यूनिट डिजिट सबका सेम ही है <laughs> तो भी क्या करोगे, क्या करोगे, करना पड़ेगा, यही अपनाएंगे आप लोग, है ना, हम लोग यही अपनाएंगे जो मैंने तरीका बताया आप लोग को। जैसे कि पांच और चार नाइन, ऐड करने वाले ऐड, माइनस करने वाले माइनस। ये आपको पता है बेसिक रूल होता है कि जिनके, जिन नंबर्स के आगे लिखा हो प्लस उनको प्लस करते हैं, और जिनके आगे लिखा हो माइनस उनको माइनस करते हैं। तो यहाँ पे अगर देखा जाए चार और पांच हो जाएगा नौ, ठीक है, और यहाँ पे देखा जाए चार और दो छह, <clears throat> या तो एक साथ कैसे करोगे, बात को समझिएगा। पांच और चार यहां हो गया नौ, प्लस का नौ आ गया। फिर यहां पे देखो माइनस का दो माइनस का चार मतलब माइनस का छह, तो यहां आएगा तीन, तो आपने तीन लिखा। अब तीन मेरा यहां नहीं है, मतलब इन चारों में से कोई एक होगा, कोई बात नहीं। अब अगला देखो, चार और छह दस, पांच माइनस पांच मतलब पांच और पांच दस, दस माइनस दस मतलब जीरो हो गया, मामला फंस गया। अब आगे देखो, आठ और पांच तेरह, है ना, यहां पे देखा जाए आठ और पांच, सॉरी आठ और आठ और पांच तेरह, और यहां देखा जाए दो और दो चार, तेरह माइनस चार मतलब हो जाएगा आप लोग का नौ, ओके कोई दिक्कत नहीं है। फिर देखा देखा जाए नौ और एक दस, छह और चार दस, बात खत्म, तो नौ सौ तीन इसका आंसर आ गया। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या आ गया, बी। अलग अलग करना पड़ेगा, ठीक है ना। फास्ट तो किया इसको, और कैसे फास्ट कर, देखो भाई समझो मैं कैसे कर रहा हूं, या तो आप एक ही लाइन में करो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो।
बट यहाँ पे आपको प-, यहाँ ऐसे कर सकते हो उसको पांच, क्योंकि ये नहीं पता ना कि कौन सा बड़ा कौन छोटा। आपको पता है जब एडिशन करोगे तो nine four five six four और ये अठारह सौ समथिंग है, ये बड़ा होगा रिमेनिंग वाले से मेरे। तो अगर देखा जाए पांच माइनस दो तीन, तीन और चार सात, सात माइनस चार मतलब लास्ट में आएगा तीन। आप डायरेक्टली भी कर सकते हो, आप एक ही लाइन में भी कर सकते हो, ये चॉइस आपकी रहेगी। बट आपको यहाँ पे ये देखना पड़ेगा कि कौन सा डिजिट मेरा बड़ा है, बिकॉज अगर बड़ा होगा तो पॉजिटिव साइन आएगा और नेगेटिव साइन आएगा छोटा होगा तो। तो अगर मैं एक साथ करूं उसको तो पांच और दो तीन, तीन और चार सात, सात माइनस चार मतलब हो जाएगा तीन। फिर चार माइनस पांच माइनस का एक, माइनस का एक प्लस का छह, पांच और पांच माइनस का है और पांच प्लस का मतलब यहां आ जाएगा जीरो। फिर देखो एट और माइनस दो मतलब सिक्स, सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन माइनस टू मतलब हो जाएगा नाइन। तो आप ऐसे भी कर सकते हो, डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपकी अप्रोच यहाँ पे क्या है, ठीक है। एक और सवाल करते हैं तो क्लियर होगा। इसको देखिए जरा, देखिए लाइक करने में कोई कमी मत रखिएगा, है ना। तो यहां पे देखो, इसको देखो क्या रहेगा यहाँ पे, सब नॉर्मल है, आराम से बनेगा। तो यहाँ पे देखा जाए पांच है और यहाँ माइनस का चार, माइनस का पांच, यहाँ माइनस का पांच। तो अगर देखा जाए पांच और पांच दस और चार चौदह, पंद्रह में से जाएगा चौदह, पंद्रह में से जाएगा, सॉरी पंद्रह में से जाएगा चौदह, तो यहाँ पे कितना बचेगा, या तो भाई सिंपल सी बात है पांच में से जाएगा चार, कितना बचेगा एक। तो लास्ट में आया आप लोग का एक। अगर लास्ट में आपका एक आया तो ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ये शुरुआत है, ध्यान रखिएगा, रेगुलर बेसिस पर हम लोग करेंगे। और कल हम लोग सिंप्लीफिकेशन के दो टॉपिक पढ़ेंगे जिसमें मैं आपको अलग अलग टाइप के सिंप्लीफिकेशन कराने वाला हूं, ठीक है। तो आंसर कितना आ गया आप लोग का two seven two one, option number D, yes और नो। सिंपल था, आराम से बन गया। एक और सवाल देखते हैं नेक्स्ट। अब इसको समझिए, सवाल बहुत शानदार है। आप इसको भी यहाँ पे इकाई संख्या से कर सकते हो। अगर आप देखो ध्यान से तो एडिशन वाले आप एडिशन कर सकते हैं, या तो आप देखें ऑप्शन सारे प्लस में हैं आपके, तो ऑब्वियस सी बात है आपका प्लस का ही आएगा। माइनस का छह प्लस का एक माइनस का पांच, माइनस का पांच प्लस का पांच कैंसिल। यहां पे देखो एट है और माइनस का वन मतलब यहां पे आएगा सेवन, और सेवन अगर दिख रहा है यहाँ पे आप लोगों को तो ऑप्शन नंबर ए में दिखेगा सेवन और कहीं नहीं है सेवन, बात खत्म, आंसर नंबर ई आ गया, मतलब ऑप्शन नंबर ए आ गया।
मौज कर दी बताना हाँ या ना, मजा आया? तरीका समझ में आया कि अगर आप इस तरीके से करेंगे चीज़ों को तो शायद बेहतर हो पाएगा। हम जल्दी जल्दी कर लेंगे, हम बहुत फास्ट फास्ट कैलकुलेशन कर लेंगे अगर हम इस तरह से परफॉर्म करते हैं अपने एग्जाम में। मतलब जब कभी ये आएगा, अभी बहुत टाइप पढ़ाना बाकी है, ऐसा नहीं कि केवल यही जिंदगी में बचा है, ऐसा नहीं कि यही है, बहुत कुछ है अभी आगे। सिंप्लीफिकेशन के खतरनाक खतरनाक सवाल होंगे, अप्रोक्सीमेशन भी रहेगा, अर्थमेटिक भी रहेगा, सब कुछ रहेगा। बस सपोर्ट चाहिए आप सभी लोग का। सुबह नौ बजे रोज डेली बेसिस पे क्लास होगी सुबह नौ बजे, ठीक है ना। तो फोर सेवन नाइन सेवन इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। एक और सवाल बनाइएगा, बिल्कुल मल्टीप्लिकेशन आ गया यहाँ पे। मैंने कहा था ना कि मल्टीप्लिकेशन इक्वली इंपॉर्टेंट रहता है, तो मल्टीप्लिकेशन आपका आ गया। अब यहाँ पे जितनी जल्दी फास्ट मल्टीप्लाई करेंगे उतनी जल्दी आप इस सवाल को बना पाएंगे। तो बनाइए इसको फटाफट से, देखते हैं कि यहाँ पे इसका आंसर क्या रहेगा फास्ट। अब देखो मल्टीप्लाई आ गया यहाँ पे, है ना। तो वही है, मैंने कहा था कि मल्टीप्लिकेशन इक्वली इंपॉर्टेंट है सबके लिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कितना, सेवन फोर एट फोर, है ना, और यहाँ पे ट्वेंटी वन इंटू थर्टीन है, और यहाँ पे फाइव टू फोर सिक्स। तो मैं इसको भी इकाई संख्या से कर सकता हूँ, मैं ट्राई करूंगा। तो यहाँ पे तो चार आ गया, यहाँ पे देखो मल्टीप्लाई करोगे तो लास्ट में आपका तीन आएगा, और यहाँ पे आपका छह हो गया, तो चार और तीन सात। बिकॉज जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो लास्ट में तो थ्री मिलेगा ही मिलेगा आप लोग को। सेवन माइनस सिक्स मतलब वन दिख रहा है, और वन यहाँ पे आपको दो ऑप्शन में दिख रहा है, सी और डी में, मतलब मेरा इकाई संख्या से नहीं बनेगा, तो मुझे पूरा करना ही पड़ेगा। तो अगर मैं देखूं यहाँ पे लिखा सेवन फोर एट फोर, खट से मल्टीप्लाई किया, थर्टीन वन या थर्टीन लिखा, थ्री कैरी गया वन, थर्टीन टू जो ट्वेंटी सिक्स, और यहाँ हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, और यहाँ पे कितना हो गया आप लोग का माइनस का फाइव टू फोर सिक्स। तो चार और तीन सात, सात माइनस छः आया एक, फिर एट और सेवन, एट और सेवन, आठ सात पंद्रह, पंद्रह माइनस चार मतलब ग्यारह, केवल आया एक, तो वन आ रहा है आप लोगों को लास्ट में वन वन, तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर आ गया। मैं पूरा नहीं करूंगा यार, मार्क्स तो उतने ही मिल रहे ना, जो पूरा करेगा उसको भी उतने मार्क्स मिलने और जो इतना करेगा उसको भी इतने मार्क्स मिलने, तो भाई क्यों ना क्यों हम लोग अब स्मार्ट वर्क का यूज करें अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते समय, है ना। तो ये हेल्प करेगा आपको आपके एग्जाम में। नेक्स्ट देखिए, मल्टीप्लिकेशन भरा हुआ है ना यहाँ पे, बनाओ। बताओ, तुम लोग को नाम ही नहीं पता मेरा है।
सिद्धार्थ, है ना, मतलब तुम लोग क्या ही बताओ यार, शायद फर्स्ट बार आए होगे आप लोग, तो प्लीज जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े सब्सक्राइब जरूर करो, है ना। जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी क्लास का वीडियो, इवन सबकी क्लास का वीडियो मिल सके। तो यहाँ पे देखो कैसे करोगे, 23 को 16 से अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ, 16 थ्री होता है आप लोग का 48, है ना। 16 16 तिहाई कितना होता है 48, 8 लिखा 4 कैरी, 16 टू जा 32, 32 और 4 कितना 36। 78 को 15 से मल्टीप्लाई करना है, आप ओरली करें, 15 को 8 से मल्टीप्लाई 120 लिखा 0 गया 12, 15 को 7 से मल्टीप्लाई 105, 105 और 12 करोगे ऐड तो यहाँ पर हो जाएगा 117, और यहाँ पे कितना आप लोग का 3 2 5 6 है ही है भैया। अगर इसको देखा जाए 6 और 0 और 8, 8 6 14 कैरी गया 1, 6 और 1 7, 7 और 7 14, 14 और 5 19 मतलब 9, तो 94 गुरु कहाँ दिखा, 94 यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, ऑप्शन नंबर ई दिख गया 94। 4794 इसका आंसर आ गया। बात सिंपल है। गैंग्स ऑफ सिद्धार्थपुर, तुम लोग अब रुकना नहीं, बिल्कुल बता रहे हैं, क्योंकि अब आप लोग को बताएं एक बात, लास्ट ईयर का अगर मैं रेफरेंस लूं तो एसबीआई पीओ आया और तुरंत बिल्कुल तूफान की तरह आया, प्रीलिम्स करवाया, मेंस कराया और ज्वाइनिंग भी दे दी, तूफान की तरह आया। अगर आप लोगों को याद हो, आप लोगों को याद हो जितने भी लोग यहाँ पे हैं, तो केवल 40 डेज का वक्त मिला था नोटिफिकेशन से एग्जाम तक की, और उसके 30 दिन बाद मेंस हो गया था। तो अब हम लोग इस तरह से प्रिपरेशन कर रहे हैं यहाँ पे कि अगर नवंबर में भी हमारा एसबीआई आता है तो हम पूरा कवर कर लें अपना, और बाकी ये चलता रहेगा, टॉपिक वाइज मैं यहाँ पे पढ़ाऊंगा। अगर कोई एग्जाम आ भी गया तो फिर रात तो अपनी है ना, अगर कोई एग्जाम आ भी गया बीच में तो रात तो अपनी है, रात तो अपनी है, बस रात अपनी है, है ना, तो चिंता मत करो। अगला बनाओ, डिवीजन 19 से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। चलो अब इसको देखो जरा, सवाल बहुत कैड़ा है, है ना। अब इसको देखो जरा कैसे बनाओगे इसको, मतलब डिवीजन देखो आ गया, ये तो नॉर्मल दे रखा है, यहां पे डिवीजन आ गया। तो अगर मैं 19 से इसको उड़ाऊं कितनी बार, 19 से कितनी बार जाएगा, दो बार 38, है ना, 38 आया, कितना बचा 58, 19 थ्री जा और 19 वन जा, तो 231 यहाँ पे आ जाएगा, बताओ हाँ या ना, है ना, 231, क्योंकि डिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है और टेबल जितनी जल्दी तुम लोग को याद होगा उतना ही जल्दी तुम लोग काम कर सकते हो, बस इतनी बात को ध्यान रखना, टेबल इज मस्ट, टेबल के बिना कुछ भी नहीं है यहाँ पे। तो ये आ गया, अब इसको कर लो, 7 और 4 11 और 1 12, कैरी गया 1, एलसीएम 5 और 1 6, 6 और 7 कितना हो जाएगा आप लोग का 13, 13 और 3 62। तो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, ऑप्शन नंबर सी।
ठीक है, बन गया ना। अगला सवाल, इसको देखो। डिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, मल्टीप्लिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर चीज का अपना एक है ना एग्जिस्टेंस है एग्जाम में। अब अगर यहां देखा जाए तो मैं इसको काटूं, अगर यहाँ पे 21 से कितनी बार जाएगा आप लोग का, 5 बार जाएगा, 105 बचा 44, 21 टू जा हो जाएगा, फिर 21 वन जा हो जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा 521 आ जाएगा आप लोग का। फिर 16 से अगर मैं इसको उड़ाऊं तो 16 वन जा 16 हो गया, क्या रह गया 8 और 9, 16 5 जा कितना हो जाएगा आप लोग का 80 बचा 96, 16 6 जा हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा आप लोग का 156 हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा 3252। तो मैंने कहा था ना इक्वली इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ देखो 6 और 1 7, 7 और 2 हो जाएगा आप लोग का 9, 9 दिखा लास्ट में, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, option number A, smart work. 3929 इसका आंसर आ गया, बात खत्म, है ना। 3929, बोलो यस, हाँ या ना, क्लियर है, डन करें इसको, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। ये बहुत खूबसूरत है, ये बहुत शानदार सवाल है, बनाइएगा, देखते हैं यहाँ पे कि कैसे हम अपने दिमाग का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक्सपेंड करेंगे। मेन फोकस ये रहेगा कि इस सेशन के जरिए मैं आप लोगों को वो भी करके दिखाऊं जो आपको लगता है ये पॉसिबल है क्या। यही रहेगा कल से, मतलब इवन आज से यही है कि आपको मैं ये भी करके दिखाना चाहूंगा कि आपके मन में ये भी आए कि क्या ये भी पॉसिबल है, और प्रैक्टिस करने के लिए सवाल भी बहुत सारे मिलने वाले हैं, चिंता ना करो। केवल एक हफ्ते की बात है, आ, है ना, सिंप्लीफिकेशन करके फिर अगले हफ्ते से हम लोग करेंगे अर्थमेटिक, है ना। अब अगर मैं इस सवाल को बहुत ध्यान से देखूं, मतलब बहुत सरसरी निगाहों से देखूं, बहुत बारीकी से देखूं, तो यहां पे देखो 81 है, यहां पे देखो 18 है और यहां पे देखो 225 है। मैं खट से 9 कॉमन ले सकता हूं पूरा पूरा, तो 71 इंटू नाइन हो गया, 23 इंटू टू हो गया, और अगर मैं यहां से 9 निकाल लूं तो यहां पे मुझे मिलेगा 45, सॉरी कितना मिलेगा, 25 मिलेगा। अगर मैं 225 में से 9 बाहर निकालूं तो मुझे मिलेगा 25, और 25 डिवाइड बाई 5 मतलब मुझे मिलेगा यहाँ पे 5। समझे तरीका?
Is this clear to all, yes और नो? तरीका मजा आया। तो यहाँ पे देखो 9 आ गया, फिर 17 को 9 से मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो 9 सेवन जा हो जाएगा 63, 9 वन जा 9 और 6 मतलब 153, और यहाँ पे कितना हो जाएगा आप लोग का 46 हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा आप लोग का 5। तो अगर मैं देखूँ यहाँ पे तो 7, यहाँ पे कितना हो जाएगा आप लोग का 6 3 9, 6 3 9 और 5 14 हो जाएगा, 4 और 5 9 और 1 10 हो गया। यहाँ पे कितना है आप लोग का 204, 9 4 या 36, तो 1836 इसका आंसर आ गया, बात खत्म, ऑप्शन नंबर आ गया ए। एक तरीका तो उसका ये है, एक तरीका तो उसका ये है, ठीक है, एक तरीका तो इसका ये है, इसको और एक अलग तरीके से कर सकते हैं। ऐसे कितने लोगों ने किया मुझे बताओ, बट देखो इसका तरीका एक और है। मैंने हमेशा बोला आप लोगों से कि you have to focus on unit digit. एक तरीका तो बता दिया मैंने आपको, कोई ये कर सकते हैं, बट आप इसको इकाई संख्या से कर सकते हैं, केवल मल्टीप्लाई करके लास्ट डिजिट लिखिए, बिकॉज यहाँ पे आप देख सकते हैं सब में 5 है बट यहाँ पे एक 6 भी है। तो अगर मैं इसे जो है, अगर मैं इसे लिखूं 7 को 1 से मल्टीप्लाई, यहाँ पे 7, फिर देखो 3 को 8 से मल्टीप्लाई करोगे, 3 8 जा कितना हो जाएगा आप लोग का 24, लास्ट में 4 आएगा। और अगर यहाँ पे देखा जाए, है ना, यहाँ पे देखा जाए तो कितना आ जाएगा आप लोग का, लास्ट में कितना आ जाएगा आप लोग का 9 आ जाएगा, बिकॉज यहाँ पे आएगा आप लोग का 9। तो आप ऐसे भी कर सकते हो, मना थोड़ा ना किया है किसी ने यार। तो यहाँ पे देखो नहीं, अगर मैं ऐसे करते हैं तो 8 3 24, लास्ट में आया 4 17, यहाँ पे आएगा 7 और यहाँ पे कितना आएगा 5 4 जो 20, 5 5 जा, ठीक है, 5 आएगा। तो 5 और 4 9 और 7 16, मतलब लास्ट में आया 6 और लास्ट में आया 6, तो ऑप्शन नंबर आ जाएगा ए। कर लो, लास्ट में आया 6 तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। बोलो हाँ या ना। मैं फिर से बता रहा हूं, मैंने यहां पे क्या किया, मल्टीप्लाई किया, 7 आया, यहां पे देखो मल्टीप्लाई करोगे तो लास्ट में 4 आएगा, और यहां पे अगर देखा जाए तो कितना आएगा, लास्ट में 5 आएगा। तो 7 और 4 11, 11 और 5 कितना हो जाएगा 16, मतलब लास्ट में आया 6, ऑप्शन नंबर ए हो गया, बात खत्म। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर कितना है आप लोग का 1836, ऑप्शन नंबर ए। बोलो क्लियर है यस और नो? अब बताओ क्लियर है यस और नो? अरे ठीक है, सही हो गया, लास्ट में 5 कर दिया, यहाँ पे कितनी बार जाएगा 45 बार जाएगा, वो मैंने कॉमन लिखा तो उसमें मैंने 9 लिख दिया था, 45 हो जाएगा, तो 5 लास्ट में आया, 5 4 9 7 16, लास्ट में आया 6, बात खत्म। और अगर यहाँ पे कई बार आया 6, मान लो यहाँ पे भी 6 होता और यहाँ पे भी 6 होता और यहाँ पे 6 होता, मतलब मोर देन वन ऑप्शन में आपका 6 होता, तो मैंने आपको बेसिक से बताया हुआ है कि आपने 9 खट से कॉमन लिया, 9 कॉमन लिया, उड़ा दिया।
जीए की क्लास होती है बारह बजे ना, तो जीए बारह बजे आप अटेंड करना, और शाम को सुबह भी होती है सात बजे क्लास। बोलो क्लियर है हाँ या ना? मजा आया? चलो अब हम लोग दोस्तों आगे बढ़ते हैं। भाई सब्सक्राइब कर लेना, जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े हैं सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आपको मेरी कल वाली वीडियो मिल सके। मैं फिर से जितने भी लोग यहाँ पे नए हैं दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को कि जो मेरा स्टडी प्लान है वो ये है दोस्तों कि हम लोग यहाँ पे, हम लोग यहाँ पे जो है अपना ये छह दिन जो है सिंप्लीफिकेशन करेंगे, बिकॉज मैं चाहता हूं कि आपके हाथों पे खून लग जाए कैलकुलेशन का, और एक बार जब खून लग जाएगा ना तो रुकना होगा नहीं, और फिर धाएं धाएं आप कोई भी क्वेश्चन करोगे तो उसमें आप अपना कैलकुलेशन को फास्ट कर लोगे। तो बस मैं ये चाहता हूं कि आपके हर टाइप का कैलकुलेशन जो है वो फास्ट हो जाए, तो कोई दिक्कत तो नहीं है आप सभी लोग को। अगर मैं यहाँ के शुरुआती छह दिन आपको सिंप्लीफिकेशन पढ़ा रहा हूँ, उसका रीजन है यार अर्थमेटिक आप देख सकते हैं आगे है, ऐसा नहीं कि मैं अर्थमेटिक नहीं पढ़ाने वाला हूं, आप देख सकते हैं लाइन से अर्थमेटिक यहाँ पे रहने वाला है, कंप्लीट अर्थमेटिक है, मतलब अगला अगर देखा जाए तो अगले बारह दिन लगातार अर्थमेटिक हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो ये जरूरी है ना, सिंप्लीफिकेशन बहुत जरूरी है, किस तरह से फास्ट कैलकुलेशन किया जाए ये मुझे आपको सिखाना है, ठीक है। अब मान लो कभी आपके सामने लिख के इस तरह से आ गया, अब मान लो कभी इस तरह से लिख के आ गया दो वन सिक्स की पावर हो जाएगा थ्री, डिवाइड बाई हो गया थर्टी सिक्स की पावर यहाँ पे हो गया आप लोग का टू, ठीक है, प्लस इंटू यहाँ पे करेंगे कितना हो गया आप लोग का, ठीक है, फिर यहाँ पर हो जाएगा सिक्स की पावर हो जाएगा आप लोग का फाइव बराबर हो जाएगा आप लोग का सिक्स की पावर एक्स। अब ये समझाना है मुझे, तो इसको समझाने के लिए मैं पहले बेसिक कराऊंगा तभी आपको कराऊंगा। ये आना चाहिए आप लोगों को, बिकॉज ये कभी भी आपके किसी भी अर्थमेटिक का पार्ट, बेसिकली अगर बात करूं तो मेंसुरेशन का पार्ट बन सकता है, जहां पे हम लोग क्यूब रूट से क्यूब निकालते हैं, वॉल्यूम वाला होता है ना फंडा, <coughs> ये सब करते हैं। <coughs> नंबर सीरीज है बेटा, नंबर सीरीज है, इसका स्टडी प्लान पूरा 65 डेज का है, नंबर सीरीज मैंने रखी है, तो ये सिखाऊंगा मैं आपको। भाई इसका मतलब होता है छह की पावर तीन, भाई इसका मतलब टू वन सिक्स का मतलब होता है सिक्स की पावर थ्री, और तीन की पावर तीन मतलब हो जाएगा छह की पावर नौ हो जाएगा। डिवाइड करेंगे यहाँ पे छह की पावर दो, दो को दो से मल्टीप्लाई मतलब छह की पावर चार हो जाएगा, और यहाँ पर हो जाएगा छह की पावर पांच बराबर हो जाएगा छह की पावर एक्स। ये सिखाना है मुझे। डिवीजन में माइनस होता है तो नौ माइनस चार प्लस पांच, ये सब सिखाऊंगा अभी, ऐसे नहीं कि बस हाँ हवा में बोल दिया, नहीं सीखेंगे। नौ पांच चौदह माइनस चार मतलब दस बराबर आप लोग का हो गया एक्स, ये सिखाएंगे आप लोग, ठीक है। चलो अच्छा ये बताओ, यहाँ पे कितने लोग ऐसे हैं, मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ाऊंगा आज, यहाँ पे कितने लोग ऐसे हैं जिनको स्क्वायर निकालना नहीं आता? जल्दी बताओ मुझे, कितने लोग ऐसे हैं जिनको स्क्वायर निकालना नहीं आता, don't know how to calculate square. ऐसे कितने लोग यहाँ पे हैं जिनको स्क्वायर निकालना नहीं आता, बताइए। कितने लोग यहाँ पे कि सर मुझे नहीं आता, मुझे नहीं आता, मुझे नहीं आता, मुझे सिखाओ, मुझे सिखाओ, मैं भूखा हूं स्क्वायर का, है ना।
बताओ भाई कितने लोग यहाँ पे जिनको स्क्वायर निकालना नहीं पता? ठीक है, मतलब अभी सिखा रहा हूँ, जाना कहीं नहीं है, अभी कुछ सीख के जाओ थोड़ा बहुत, क्योंकि कल से तो असली शुरुआत होगी हमारी, है ना। सिंप्लीफिकेशन पे कदम रखेंगे हम लोग, बट थोड़ा और सीख लेते हैं, मौज कर देते हैं। तो मैं आप लोग को सिखाने वाला हूँ आज जीरो से अस्सी तक की स्क्वायर। मैं आप लोग को सिखाने वाला हूँ जीरो से अस्सी तक के स्क्वायर सिखाने वाला हूँ, जो कि बहुत हेल्प करेगा आप सभी लोग को बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो जीरो से अस्सी तक का स्क्वायर कैसे निकालें, सबसे पहले मैं सिखाऊंगा आप लोग को जीरो से पचास तक की स्क्वायर। क्या है, जीरो से पचास तक की स्क्वायर निकालना सिखाऊंगा सबसे पहले। तो कैसे करोगे बात को समझिएगा। अगर मैं बात करूं जीरो से पचास तक की स्क्वायर की, तो आपको एक नंबर एज्यूम करना पड़ेगा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, है ना, एक नंबर एज्यूम करना पड़ेगा ट्वेंटी फाइव। ये कौन सा है, कोरोना नंबर। क्या बोलोगे इसे, कोरोना नंबर, है ना। नहीं, जो भी मन चाहे नाम रख लो इसका, है ना। इसको रखेंगे हम लोग क्या, मैजिक नंबर बोलते हैं कभी कभार, कुछ लोग कोरोना नंबर बोलते हैं, कुछ लोग लल्लू लाल नंबर बोलते हैं, जो भी आपको समझना है आप समझिए। आपको ट्वेंटी फाइव एज्यूम करना पड़ेगा एक नंबर। तो जैसे मैंने आप लोगों से बोला, आप लोगों से एक बात यहाँ पे कि फॉर एग्जांपल कि आपको फोर्टी एट का स्क्वायर निकालना है, जस्ट टेकिंग एन एग्जांपल, अगर आपको फोर्टी एट का स्क्वायर निकालना है तो आप क्या करोगे? <clears throat> अगर आपको फोर्टी एट का स्क्वायर निकालना है तो आप क्या करोगे, कुछ मत करना, आपने कंपेयर करना है इसको पचास से। फिफ्टी से कितना कम है, दो कम है ये, फिफ्टी से दो कम है तो दो का स्क्वायर होता है आप लोग का कितना, चार, सिंगल है तो यहां आ जाएगा जीरो। और इस दो को ट्वेंटी फाइव से माइनस कर देना, ट्वेंटी फाइव माइनस दो मतलब हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, बात खत्म, आंसर आ गया तेईस सौ चार। ठीक है, फिर से देखो, मैंने बोला फोर्टी नाइन का स्क्वायर कंपेयर करना है पचास से, कंपेयर करना है पचास से, और पचास से कितना कम है, वन, वन का स्क्वायर वन, सिंगल है तो जीरो, ट्वेंटी फाइव में से वन माइनस करूंगा आ जाएगा ट्वेंटी फोर, टू फोर जीरो वन। ठीक, अगला देखो, मैंने बोला फोर्टी सेवन का स्क्वायर निकालना है, पचास से कितना कम है, तीन कम है, तीन का स्क्वायर नौ, सिंगल है तो जीरो, ट्वेंटी फाइव माइनस तीन करोगे तो यहां आ जाएगा ट्वेंटी टू, तो बाईस सौ नौ इसका आंसर जाएगा, बात खत्म। देखो एक बात और कहेंगे आप लोगों से कि आप लोग रिपीट करने का मत बोलना, बिकॉज मैं खुद ही एक बार नहीं, मैं हर सवाल को कम से कम तीन से चार बार रिपीट करने वाला हूं जब मैं कुछ नया सिखाऊंगा आप लोगों को। अगला देखो, मैंने बोला फोर्टी सिक्स का स्क्वायर, तो भाई फोर्टी सिक्स कितना कम है पचास से, चार कम है, तो चार का स्क्वायर सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव माइनस फोर ट्वेंटी वन।
है ना। अरे सिखा तो रहा हूं, सीख लो बच्चा लोग। मैंने बोला 44 का स्क्वायर, मैंने बोला 44 का स्क्वायर तो कितना कम है, 6 कम है। कितना कम है, 6 कम है। तो 6 का स्क्वायर हो जाएगा 36, 25 माइनस 6 19 हो जाएगा, तो हो जाएगा 1936। मेंस की तैयारी नहीं कराओगे। देखो तुम लोग यार पूरा वीडियो देखा करो, मैं बोल रहा हूँ आपकी मेंस की क्लास शाम को 4 बजे चल रही है, आप वो ज्वाइन कर सकते हो। शाम को 4 बजे आपकी मेंस लेवल की क्लास में पढ़ा रहा हूँ लगातार, और कम से कम मैं पढ़ाने वाला हूँ 35 दिन तक, 35 डेज तक मैं पढ़ाने वाला हूँ मेंस की क्लास, है ना। 35 डेज तक मैं पढ़ाने वाला हूँ मेंस की क्लास। तो आप जुड़िए मेरे साथ मेंस की क्लास में शाम को 4 बजे, है मेंस की क्लास चल रही है बच्चा आप लोग की। मैंने बोला 42 का स्क्वायर निकालो, तो ठाए ठाए करो फटाफट से। 25 से सब्ट्रैक्ट इसलिए कर रहे हैं बिकॉज इसका कंसेप्ट है बेटा ये कि मुझे जो भी 50 से कम नंबर है उसमें 25 से ही माइनस करना है। तो 42 8 कम है, 8 का स्क्वायर 64, तो 25 में से जाएगा 8, कितना आएगा 17, 1764। ठीक है, मैंने बोला 41 का स्क्वायर निकालो। अरे स्लो ही तो बता रहे हैं बेटा। 9 कम है 50 से, 9 का स्क्वायर हो जाएगा 81, 25 माइनस 9 कितना हो जाएगा आप लोग का 16। सुपर ट्रिक। अगला देखो मैंने बोला, वैसे तो यार देखो याद ही कर लो, 38 का स्क्वायर अगर मैं बोलूँ आप लोगों से तो ये एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि 38 का स्क्वायर मतलब 40 तक का स्क्वायर याद कर लो आज सब लोग। आज का नारा 40 तक का स्क्वायर हमारा, है ना, आज का नारा 40 तक का स्क्वायर हमारा। एटलीस्ट आप जब कल मेरी क्लास में एंटर करेंगे तो सबको 40 तक की स्क्वायर लर्न होने चाहिए। बाकी 41 से 50 तक की सिखा दिए, 50 से 80 तक की सिखा दूंगा, तो एटलीस्ट आप लोग 40 तक की स्क्वायर लर्न कर लें, बिकॉज 38 का स्क्वायर सिंपल है, 1444 होता है। आप चाहें तो निकाल भी सकते हैं तरीके से, बट आप सेफ जोन में रहेंगे कि अगर आप 40 तक का स्क्वायर याद कर लेते हैं तो कम से कम, क्योंकि बैंकिंग फाउंडेशन का मतलब है 40 तक का स्क्वायर आपको पता होना चाहिए। आप चाहें तो निकाल सकते हैं। 50 से 12 कम है, 12 का स्क्वायर 144, 44 लिखा मैंने, 1 कैरी किया, तो 25 में से जाएगा 12, 13 प्लस 1 14, 144।
तो ये तो हो गए कम वाले। अगर मान लो आता है ज्यादा वाला, मतलब 50 से 80 के बीच में आता है, तो क्या करोगे? कुछ मत करना, बस केवल प्लस कर लो, कुछ मत करना, बस केवल प्लस कर लेना। जैसे कि मैंने बोला 52 का स्क्वायर, तो बस वहां पे करते थे माइनस, यहां करते थे प्लस। तो 52 का मतलब हो जाएगा दो बड़ा, दो का स्क्वायर चार, सिंगल तो जीरो। 25 में वहां करते थे माइनस, यहां करेंगे प्लस, तो 25 प्लस 2 हो जाएगा 27। मैंने बोला 53 का स्क्वायर, बड़े वाले में प्लस करेंगे, छोटे वाले माइनस करेंगे। बाकी मैं याद करा दे रहा हूं आप लोगों को 80 तक की, बस आप 40 तक याद कर लो। तीन बड़ा है, तीन का स्क्वायर हो जाएगा 9, सिंगल है तो 0, और 3 ऐड करेंगे 25 में, 25 प्लस 3 28। अरे भाई जिस तरह से तुम लोग अपने बाबू का नंबर याद कर लेते हो, उसी तरह से उतनी शिद्दत से आप लोग 10 तक के स्क्वायर और याद कर लो। भाई 30 तक का तो याद ही है, 30 से 40 याद करने, 10 नंबर का स्क्वायर याद करना है बस, <clears throat> है ना। बाबू का नंबर तो बड़ा याद होंगे तुम लोग को, है 50-50 नंबर होंगे तो 50-50 नंबर भी तुम लोग को याद होंगे, और 40 तक का स्क्वायर तुम लोग को याद नहीं हो रहा है। बब 40 तक का स्क्वायर याद कर लो बेटा, बता रहे हैं, समझे? <coughs> ठीक है ना। चलिए अगर मैं आप लोगों से बोलूं 58, 54 का स्क्वायर क्या होगा, तो 4 बड़ा है, 4 का स्क्वायर 16 और 25 प्लस 4 29। 57 का स्क्वायर निकालो फटाफट से। तो 7 का स्क्वायर, 7 बड़ा है 50 से, 7 का स्क्वायर 49, तो 25 प्लस 7 कितना हो जाएगा, 25 प्लस 7 32। मैंने बोला 59 का स्क्वायर, 9 बड़ा है, 9 का स्क्वायर 81, 25 प्लस 9 34। ठीक है, अगला देखो, मैंने बोला आप लोगों से 62 का स्क्वायर, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग लाइक करेंगे सेशन को। जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े प्लीज लाइक कीजिएगा, क्योंकि मेहनत बहुत लग रही है, है ना, मेहनत बहुत लग रही है और मेहनत करेंगे हम लोग, अंतिम वक्त तक मेहनत करेंगे जब तक कि हमारे हर एक चीज बिल्कुल कॉन्क्रीट ना हो जाए, है ना। तो यहाँ पे 62 का स्क्वायर निकालना है, 12 बड़ा है अगर देखा जाए 50 से 12 बड़ा है, 12 का स्क्वायर 144, तो मैंने 44 लिखा और 1 गया कैरी, तो 25 प्लस 12, 25 प्लस 12, 37 प्लस 1, 38, आंसर आ गया 3844। क्या किया मैंने, 62 को देखा तो ये 50 से कितना बड़ा है, 12 बड़ा है, 12 का स्क्वायर किया आया 144, तो मैंने केवल 44 लिखा और 1 गया मेरा कैरी, तो 25 में मैंने 12 जोड़ा तो यहां आ जाएगा 37, एक कैरी आया 38। अगला देखो 64 का स्क्वायर, तो भाई 14 बड़ा है, 14 का स्क्वायर 196, 96 लिखा, प्लस 1 गया कैरी, 24 और 25 और 14, 39 प्लस 1 40। सिंपल है, मौज कर दी है, सही कर रहे हो तुम लोग। अगला देखते हैं, मैंने बोला 72 का स्क्वायर, ये अपने आप में बड़ा सवाल आ गया। 72 का स्क्वायर, डेली क्लास होगी 9 बजे, डेली मेरी क्लास होगी 9 बजे, मतलब मंडे टू सैटरडे मेरी क्लास होगी 9 ए एम डेली बेसिस पे। <coughs> तो अगर मैं देखूं यहाँ पे 72 का स्क्वायर मतलब 22 बड़ा, 22 का स्क्वायर यहाँ हो जाएगा 484, तो मैंने 84 लिखा और 4 गया कैरी, ठीक है। तो 25 प्लस 22 कितना आ जाएगा आप लोग का, 25 22 47 है ना, और 4 कितना हो जाएगा 51, 5184, ठीक है। चलो तो 5184 हो गया। अगला देखो जरा, मैंने बोला 76 का स्क्वायर अगर मैं देखूं तो कितना हो जाएगा, जल्दी बताओ।
पूरी क्लास है बेटा मेरे, आप ना जितने भी लोग यहाँ पे बीच में नए जुड़ रहे हैं पूरा स्टडी प्लान देख लीजिएगा कि स्टडी प्लान 65 डेज का है और 65 डेज लगातार आपकी क्लास चलेगी। वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि मैं कैसे पूरा करता हूँ इसको, बट 65 डेज लगातार आपकी क्लासेस चलने वाली है, ठीक है। 76 का स्क्वायर अगर मैं बात करूं तो 26 बड़ा, 26 का स्क्वायर 676, 76 लिखा, 6 गया कैरी, तो 25 और 26 51, 51 और 6 57, ठीक है। बताओ तो पूरे आपके स्क्वायर मैंने यहाँ तक अगर मैं देखूं यहाँ पे ध्यान से तो पूरे पूरे आपके जो स्क्वायर है वो यहाँ पे मैंने 80 तक कर दिए हैं। कल जब हम लोग मुलाकात करेंगे तो कल हम लोग 80 के ऊपर डिस्कशन करेंगे, ठीक है। 80 के ऊपर जो है हम लोग डिस्कशन करेंगे यहाँ पे, तो आप लोग जुड़िएगा मेरे साथ पे, है ना, हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे कल सुबह 9 बजे, जहाँ पे हम लोग 80 प्लस करने के साथ साथ सिंप्लीफिकेशन का पहला सवाल डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं, मैं आपको स्टडी प्लान दिखा दे रहा हूँ बेटा, ये स्टडी प्लान है, जितने भी लोग बाद में जुड़े हैं प्लीज इस स्टडी प्लान को देख के और कमेंट जरूर करना। आज आज आप सभी लोग को कमेंट करना है और बताना है कि कैसा लगा सेशन और क्या आपके अंदर ये बात आई। अगर आप इसको फॉलो करोगे तो चीजें आप बना सकते हैं। तो क्या आपके अंदर ये बात आई, तो please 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 do let me know in the comment box की हाँ आप सब लोग बिल्कुल तैयार हो परफॉर्म करने के लिए। कल सिंप्लीफिकेशन का पार्ट 1 रहेगा, है ना, कल सिंप्लीफिकेशन का पार्ट 1 रहेगा जिसको हम बहुत डिटेल में डिस्कशन करेंगे आपके साथ में। तो कल जुड़ते हैं सुबह 9 बजे अपने सेम टाइम पे, जहां पे सिंप्लीफिकेशन के मैं बतेरो टाइप डिस्कशन करूंगा आपके साथ में। तो कल मुलाकात करेंगे सुबह 9 बजे सिंप्लीफिकेशन पार्ट 1 के साथ में, और फिर पार्ट 2 भी रहेगा, हर एक चीज रहेगी यहाँ पे, बहुत खास रहने वाला है, ठीक है। तो कल जुड़ते हैं आप लोगों के साथ में, है ना, बिल्कुल इसी सेशन के मतलब इसी जोश के साथ में। प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि हाँ सर मजा आया। मतलब अगर हम इस तरह से चलेंगे, स्टडी प्लान अगर देखें आप पूरा 65 डेज का स्टडी प्लान है और इस स्टडी प्लान को अगर फॉलो कर लिया पूरा तो शायद मुझे लगता है कि प्रीलिम सारे एग्जाम क्लियर हो जाएंगे, है ना। तो ये फ्री क्लासेस आप सभी लोग क्लियर हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा और ये फ्री क्लासेस को जरूर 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 आप अटेंड करें। लाइक कर देना यार, जितने भी लोग यहाँ पे जुड़े प्लीज आप सभी लोगों से गुजारिश रहेगी कि आप सब लोग जो हैं लाइक को जरूर दबाएं, लाइक बटन को जरूर प्रेस करें और कल बिल्कुल एक नए सफर की शुरुआत के लिए बिल्कुल तैयार रहें। कल से सिंप्लीफिकेशन रहेगा डे 2, जहां पे हम लोग सिंप्लीफिकेशन की यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो सेशन में इतना रखते हैं। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आज आप लोग को अच्छा लगा होगा, है ना, और मैं भी बहुत खुश हूँ आप सभी लोग के कमेंट को देख के। और बस थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए सब लोग, है ना, और ध्यान रखिएगा और अपने पेरेंट्स को मेरा नमस्कार बोलिएगा और बोलिएगा कि भाई अब आपके चिंता करने के दिन दूर गए, बिकॉज अब adda247 लेके आ गया शून्य से शिखर तक का सेशन, जहां पे आप सभी लोगों के पेरेंट्स के सपनों को पूरा करने का इरादा हमारा है और आप सभी लोगों को सिलेक्शन दिलवाने का इरादा हमारा है। तो बस अब आपके पेरेंट्स को बोल दीजिएगा कि आप परेशान मत हो, परेशान मत हो, अब हम लोग को एक ऐसा सेशन मिल गया है जिसके ज़रिए हम अपना अपना सपना पूरा कर सकते हैं, ठीक है। तो अपने पेरेंट्स को नमस्कार बोलिएगा मेरा, खुश रहिए आप सब लोग, मुस्कुराते रहिए और please do hit the like, like ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कैसा लगा आज का session. Thank you so much, God bless you all. और जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी क्लास का वीडियो सबसे पहले मिल सके। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ठीक है। जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े हैं, क्योंकि ये सेशन चलने वाला है बहुत आगे तक, ठीक है। तो <clears throat> love you all, bye, take care and thank you so much, enjoy.